इस वीडियो में जो हम नेशंस लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा क्रोएशिया वर्सेस फ्रांस के बीच। मैच का वेन्यू होगा क्रोएशिया, किक ऑफ होगा रात में 12:15 AM पे। तो दोस्तों France one of the best team है वर्ल्ड फुटबॉल की, और आपको याद होगा 2018 जो वर्ल्ड कप हुआ था वो भी फ्रांस ने जीता था। इनफैक्ट जो 2018 वर्ल्ड कप का फाइनल हुआ था वो फ्रांस वर्सेस क्रोएशिया के बीच ही हुआ था और फ्रांस ने वो फाइनल क्रोएशिया को हरा के ही जीता था। वहीं क्रोएशिया की रैंकिंग सिक्सटीन्थ है, अच्छी टीम है इनकी भी, बट लास्ट कुछ एक दो ईयर से क्रोएशिया ने इंटरनेशनल स्टेज में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है। ऑल्दो फ्रांस भी बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं कर रही है, लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो क्रोएशिया का कुछ ज़्यादा ही खराब परफॉर्मेंस रहा है लास्ट कुछ एक दो ईयर से इंटरनेशनल स्टेज में। फिलहाल जो इनका वाला ग्रुप है नेशंस लीग का, उसमें फ्रांस क्रोएशिया के अलावा डेनमार्क और ऑस्ट्रिया भी हैं। और आपको पता होगा कि फ्रांस अपना पहला मैच ऑलरेडी 2-1 के मार्जिन से डेनमार्क से हार चुकी है। एक उलटफेर का शिकार हुई फ्रांस, अपने घर में 2-1 से हार गई। जो एक गोल मारा था बेंजेमा ने स्कोर किया था और एनकुंकू ने असिस्ट दिया था। जबकि क्रोएशिया भी अपना पहला मैच नेशंस लीग का हार चुकी है और ये तो और बुरी तरह से 3-0 के मार्जिन से अपने घर में हारे हैं। तो ये दोनों टीम्स अपना पहला पहला मैच यहाँ पे हार के आ रही है। अब यहाँ पे अगर इनको टॉप करना है ग्रुप, तो यहाँ पे क्या होगा ना, यहाँ से फ्रांस और क्रोएशिया के लिए सारे मैचेस इंपॉर्टेंट होंगे, क्योंकि अगर जिन जितने भी मैचेस में पॉइंट ड्रॉप करेंगे डेनमार्क ऑस्ट्रिया बाकी टीम्स इनका फायदा उठा के ऊपर निकल सकती है। तो ये वाला मैच दोनों के लिए इंपॉर्टेंट होगा। हाँ, मैंने एक चीज़ नोटिस करी है, शायद आपने भी नोटिस करी होगी, जो नेशंस लीग है इसमें जो बड़ी कंट्रीज है ना उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे रही, क्योंकि एक तो बहुत मेजर ट्रॉफी नहीं होती है, दूसरी चीज़ फैटिगनेस बहुत है प्लेयर्स लोगों पे। अभी अभी उनका जो है क्लब फुटबॉल का सीजन एंड हुआ है, उसके जस्ट बाद उनको नेशंस लीग खिलाया जा रहा है, तो काफ़ी प्लेयर टायर्ड लग रहे हैं, उतना ज़्यादा एफर्ट भी नहीं डालना है। इसी वजह से आप देख रहे होंगे इंग्लैंड भी अपना पहला मैच हारी है, बेल्जियम हार गई और स्पेन पोर्टुगल भी उतना ज़्यादा अच्छा नहीं खेल पा रहे, उतना कन्विंसिंग फुटबॉल नहीं खेल पा रहे हैं, और फ्रांस भी अपना पहला मैच हारी है। तो ये जो बड़े कंट्रीज़ हैं कहीं ना कहीं ये देखा जाए तो स्ट्रगल ज़रूर कर रही है। तो इस चीज़ से एक चीज़ तो आप कर सकते हैं कि क्रोएशिया को आप बिल्कुल अंडर एस्टिमेट मत करना। फ्रांस पहला मैच ऑलरेडी हार चुकी है, इंग्लैंड भी आ रही है, बड़ी बड़ी कंट्रीज आ रही है, तो क्रोएशिया इनको अपने घर में पूरी तरह से टक्कर दे के हराने में केपेबल है। बट फिलहाल के लिए लॉजिकली देखा जाए तो फेवरेट्स फ्रांस होगी। स्मॉल लीग में तो अभी के लिए फ्रांस फेवर की टीम बनाएंगे, लेकिन ग्रैंड लीग में आप कुछ कॉम्बिनेशन श्योरली क्रोएशिया फेवर की भी ले जा सकते हैं, ड्रॉ वाले ले जा सकते हैं, क्योंकि क्रोएशिया अगर फ्रांस फिर भी बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं डालती है तो क्रोएशिया श्योरली अपने घर में इनके लिए टफ कर सकती है ये वाला मैच। तो फिलहाल प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4500 के आसपास सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे, जो मेरे अकॉर्डिंग फेवरेट होगी फ्रांस, उनकी बात करते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग ये फेवरेट्स हैं। अभी मैं इनके मैक्सिमम प्लेयर पिक करूंगा, यानी कि सेवन के सेवन प्लेयर में फ्रांस के पिक करूंगा और क्रोएशिया के पिक करूंगा सिर्फ फोर प्लेयर्स। तो फ्रांस के लिए बड़ी न्यूज़ ये है कि राफेल वरान बाहर हैं, पिछले मैच में इंजर्ड होकर बाहर चले गए थे और एम्बापे भी पिछले मैच में हाफ टाइम में सब्स्टिट्यूट हो गए थे इंजरी के बाद। ये भी डाउटफुल हैं, आई थिंक ये दोनों स्टार्ट नहीं करेंगे। और भी कुछ मेजर चेंजेस होने वाले हैं फ्रांस की स्क्वाड में, कुछ बड़े प्लेयर्स को रेस्ट मिलेगा, ऐसा रूमर्स निकल के आ रहे हैं। तो जो फिलहाल मैं एक फ्रेंच वेबसाइट से लाया हूँ जो प्रोबेबल लाइनअप कुछ ऐसी हो सकती है और उनकी जो लाइनअप है मोस्टली टाइम सही होती है, तो उसमें रूमर्स आ रहे हैं वरान और एम्बापे तो वैसे ही नहीं खेलेंगे, ग्रीजमैन को भी रेस्ट मिल सकता है, इनफैक्ट हो सकता है बेंजेमा को भी रेस्ट मिले, लेकिन मैंने अभी के लिए अज्यूम कर रहा स्टार्ट करेंगे। और डिफेंस मिडफील्ड में भी कुछ चेंजेस हो सकते हैं। तो गोलकीपर इनके मेनियान होंगे जो कि अभी अभी मिलान से सीरिया टाइटल जीत के आए। वैसे इनके गोल मेन गोलकीपर लोरीज हैं, लेकिन आज उनको रेस्ट मिलेगा, तो मेनियान इनके गोलकीपर होंगे। Three in the back Pavard, Saliba और किम्पेम्बे इनके तीन सेंटर बैक होंगे। इसके अलावा इनके दो विंग बैक्स होंगे, क्लॉस और लूकस डीनिया। अब पूरी तरीके से एक तरीके से बैकलाइन बदल चुकी है। अभी किसी एक टीम को अगर दोनों में क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा मैं फ्रांस को करूंगा, बट मुझे बहुत ज़्यादा भी एक तरीके से फ्रांस के डिफेंडर्स पे ट्रस्ट नहीं है। ये लोग गोल कंसीड करते रहे लास्ट कुछ एक दो ईयर से, मतलब उतना डिफेंसिव वाइज सॉलिड नहीं रहे। स्टिल अभी के लिए मैं मैक्सिमम डिफेंडर इनके भी करूंगा क्योंकि ज़्यादा क्वालिटी फैंटेसी वाइज तो फ्रांस के डिफेंस में है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा इन पांच में आप मिनिमम तीन डिफेंडर तो श्योरली पिक कीजिए, आप चार भी पिक कर सकते हैं। बाकी ग्रैंड लीग में आप एक one nil narrow France victory वाली एक दो टीम ले आ रहे हैं, उसमें पांचों के पांचों भी पिक कर सकते हैं। अभी इनके दोनों विंग बैक्स मेरी टॉप टू चॉइस रहेंगे। डीनिया हमने देखा एस्टन विला में कितना अटैक करते हैं, इस पोजीशन से कभी भी गोल असिस्ट कर सकते हैं। फ्रांस नेशनल टीम के लिए भी जब भी मौका मिला अच्छा करा है। सेकंड चॉइस मेरी क्लॉस रहेंगे। आप लोगों के लिए न्यू नेम होगा, बट आप इनका लीग वन का स्टडी रिकॉर्ड उठा के देखिए। इस सीजन इसने लीग वन में लेंस टीम से खेलते हुए ना पाँच गोल और दस ग्यारह असिस्ट किए थे, तो बहुत फिनोमिनल रिकॉर्ड है और बहुत अटैकिंग विंग बैक है। क्लॉस कभी भी गोल असिस्ट कर सकता है, डिफेंसिव वाइज भी अच्छा है। तो ये दोनों मेरी टॉप टू चॉइस हैं। मैं थर्ड अभी के लिए पवार्ड के साथ जा रहा हूँ जो कि बायर्न म्यूनिख में खेलते हैं, हेडर में ठीक ठाक हैं, अंडरलैपिंग रन बनाएंगे राइट सेंटर बैक पोजीशन से और ठीक ठाक ये डिफेंसिव वर्क भी कर लेते हैं। तो पवार्ड मेरी नंबर थ्री चॉइस है। वैसे सालिबा पवार्ड से ज़्यादा पीछे नहीं है, विलियम सालिबा ये इस सीजन आपको आर्सेनल में दिखाई देंगे, पिछला सीजन मार्से में लोन में गए थे, बहुत अच्छा इन्होंने किया। और लास्ट मैच में वरान की इंजरी के बाद जब ये अंदर आए थे डिफेंसिव वाइज भी बहुत अच्छे दिखे थे। तो यहाँ पे आप अपना कॉल ले सकते हैं पवार्ड सलाइबा में, बट अभी के लिए मैं पवार्ड के साथ जा रहा हूँ थर्ड डिफेंडर। अगर मेरे को चार चूज करने में सलाइबा को भी करूँगा, किम्पेम्बे मेरी लास्ट चॉइस है जो पीएसजी में खेलते हैं। बाकी आपको अगर कोई तीन चूज करने हैं डीनिया क्लॉस के अलावा आप अपना थर्ड प्लेयर सलाइबा के साथ भी जा सकते हैं। मिडफील्ड में गंडोजी और चुआमेनी खेलेंगे। गंडोजी प्लेयर डिसेंट है, बट मैं अभी इग्नोर कर रहा हूँ क्योंकि इनसे अच्छे ऑप्शन मिल रहे हैं। चुआमेनी आपको याद होगा पिछले मैच में हमने अपना पंट पिक के तौर पर इनको पिक किया था। ये रियल मैड्रिड से काफ़ी ज़्यादा लिंक है, हो सकता है अगले कुछ एक दो महीने में रियल मैड्रिड में आपको दिखाई दे। और चुआमेनी को हमने पिक किया, पूरी तरह से इन्होंने हमें रिवॉर्ड दिया था उसका फोर्टी पॉइंट इन्होंने दिए थे विदाउट गोल असिस्ट, जिसमें तीन चार टैकल थे, एक दो इंटरसेप्शन थे, पासेस के बहुत पॉइंट थे और चांस क्रिएट के भी पॉइंट थे। तो मैं फिर से एक बार चुआमेनी के साथ जा रहा हूँ।
फिर से मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ थर्टी थर्टी फाइव पॉइंट ये विदाउट गोल असिस्ट हमें दे देंगे। अगर आपको लगता है फ्रांस की क्लीन शीट आएगी, सिंपली आप इनको हटा के इनके प्लेस में चार डिफेंडर या आप एक एक्स्ट्रा और डिफेंडर भी पिक कर सकते हैं। फॉरवर्ड में रूमर्स आ रहे हैं, बेंजेमा फिफ्टी फिफ्टी है, बट मैं एज्यूम कर रहा हूँ स्टार्ट करेंगे, एंकुंकू भी खेलेंगे और बेनियदर के रूमर्स आ रहे हैं। अब यहाँ पे चेंज क्या हो सकता है, बेंजेमा वाले प्लेस में ग्रीजमैन भी खेल सकते हैं, बेंजेमा को रेस्ट मिल सकता है। बट अगर ये फॉरवर्ड लाइन रहती है, मैं बेंजेमा को श्योरली पिक करूंगा। आप जानते हैं, बताने की जरूरत है नहीं, बैलन डॉर की रेस में सबसे आगे चल रहे हैं। अभी अभी रियल मैड्रिड को ला लीगा और यूसीएल दोनों जीता के आ रहे हैं रेड हॉट फॉर्म में। और अगर ये फील्ड में वो पेनाल्टी भी लेंगे, क्योंकि एक्सपेक्टेड नहीं है कि ग्रीजमैन और एम्बापे स्टार्ट करेंगे, तो मैं बेंजेमा श्योरली पिक करके इनको कैप्टन करूंगा। पिछले मैच में जो एकमात्र गोल आया फ्रांस की तरफ से, वो भी बेंजेमा ने स्कोर किया था और उसमें असिस्ट दिया था एंकुंकू ने, जो कि इस सीजन बुंदेसलीगा होती है जर्मनी में, वहाँ के प्लेयर ऑफ द ईयर थे, बहुत फिनोमिनल परफॉर्मेंस किया था। फ्रांस नेशनल टीम में अभी उतने मौके मिले नहीं, लेकिन क्वालिटी बहुत ज़्यादा है, बहुत अच्छी फॉर्म में भी है, तो मैं एंकुंकू को भी श्योरली पिक करूंगा, कभी भी गोल असिस्ट कर सकते हैं अलॉन्ग साइड बेंजेमा। अब एक फॉरवर्ड है जो थोड़ा सा अंडर शेडो हो जाता है, वो है वाइजम बेनियदर। बेनियदर के आप स्टेट देखना, लास्ट तीन या चार सीजन से लीग वन में हर सीजन में ट्वेंटी प्लस गोल मार रहा है। ये मोनाको में खेलता है, ऑल्दो फ्रांस नेशनल टीम में कभी भी इसको रेगुलर मौका नहीं मिला, बिकॉज वहाँ मेन स्ट्राइकर हैं बेंजेमा और जीरू, इस वजह से बेन बेनियदर एक बैकअप स्ट्राइकर बन के रह गए। लेकिन अब जीरू को मौका नहीं मिलता तो बेनियदर के पास चांस है आज प्रूव करने का। लेकिन वही वाली सीन है, गोल असिस्ट आया ठीक है, अगर गोल असिस्ट नहीं आया ज़्यादा पॉइंट दिए बिना सब्सिट्यूट हो सकते हैं, तो बेनियदर पे पूरा फिफ्टी फिफ्टी कॉल रहेगा। अभी मैं पिक करके चल रहा हूँ, पता नहीं क्यों मुझे लग रहा है कि बेनियदर अच्छा कर सकते हैं, बट आपको लग रहा है फ्लॉप जाएंगे, सिंपली आप इनको हटा के चार फ्रांस के डिफेंडर या आप चुआमेनी गंडोजी दोनों को पिक कर सकते हैं, या आप एक एक्स्ट्रा अटैकर क्रोएशिया से ले जा सकते हैं। बट फिलहाल मैं बेनियदर हो गए, एंकुंकू हो गए, बेंजेमा हो गए, इन तीनों को फॉरवर्ड सेक्शन से पिक करके चल रहा हूँ। तो ये फ्रांस की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। अगर बेंजेमा के प्लेस में ग्रीजमैन खेलते हैं फिर ग्रीजमैन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। पेनाल्टी एम्बापे ग्रीजमैन बेंजेमा में कोई भी ले सकता है, एम्बापे और ग्रीजमैन नहीं खेले तो फिर तो बेंजेमा ही पेनल्टी टेकर भी रहेंगे। फिलहाल ये मैंने फ्रांस के स्टेट लिखे हैं वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के, आप चाहे तो ये स्टेट देख सकते हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर से रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेज हम Telegram Channel में कवर करते हैं। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 44 या 4500 के आसपास सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं क्रोएशिया की। लिवाकोविक जिनके गोलकीपर बहुत इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि फ्रांस ज़्यादा अटैक करेगी, तो मैं अभी के लिए लिवाकोविक के साथ जा रहा हूँ। चार इनके डिफेंडर के जुरानोविक, अर्लिक, वीडा और बरिसिच। अब अगर किसी एक टीम को मैक्सिमम डिफेंडर मेरे को पिक करना है, मैं फ्रांस के लिए आ रहा हूँ और तो मैं यहाँ से एक ना एक फिर भी पिक कर सकता हूँ, बट मुझे इनके डिफेंस में कोई ऐसा बहुत स्टैंडर्ड ऑप्शन नजर नहीं आ रहा जो कंसिस्टेंट बेसिस में अच्छे हमें फैंटेसी पॉइंट दे दे। तो अभी के लिए मैं एक भी डिफेंडर पिक नहीं कर रहा हूँ। स्टिल आपको किसी के साथ जाना है, वीडा हेडर्स में सॉलिड है, वेटरन प्लेयर है, काफ़ी टाइम से खेल रहे हैं, बाकी डिफेंसिव वाइज ठीक ठाक है। बरिसिच जुरानोविक में किसी मैच में जुरानोविक ज़्यादा पॉइंट देते हैं, किसी में बरिसिच देते हैं, तो इनमें भी बहुत ज़्यादा ट्रस्ट नहीं है। स्टिल आप इन तीनों में चाहे तो अपने अकॉर्डिंग किसी एक के साथ जा सकते हैं, बट मैं अभी के लिए एक भी क्रोएशियन डिफेंडर पिक नहीं कर रहा हूँ। मिडफील्ड में आपको ब्रोजोविच मिलेंगे, श्योरली मैं पिक करूँगा। ब्रोजोविच इंटर मिलान में खेलते हैं, बहुत अच्छे फैंटेसी पॉइंट देते हैं और ये without goal assist thirty plus fantasy point भी कभी कभी हमें दे देते हैं पासेस से और डिफेंसिव एबिलिटी से, तो मैं अभी के लिए ब्रोजोविच के साथ जा रहा हूँ। लूका मॉड्रिच इस कंट्री का टेलिस्मैन है, लीजेंड है कह लीजिए, बेस्ट प्लेयर है, श्योरली मैं पिक करूंगा। और पेनाल्टीज में भी मॉड्रिच आपको दिखेंगे, कॉर्नर किक, फ्री किक सब चीज़ें लेते हैं और क्रोएशिया के लिए रियल मैड्रिड के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा गोल असिस्ट करते हैं। वर्ल्ड कप क्वालिफायर में भी तीन गोल दो असिस्ट थे, तो मैं मॉड्रिच को तो श्योरली पिक करूंगा अलॉन्ग साइड ब्रोजोविच। अगर आप एक ड्रॉ के लिए जा रहे हैं या कोई बड़ा रिस्क टेकर है, क्रोएशिया विक्ट्री के लिए जा रहा है, वो मॉड्रिच को कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। कोवाचिच अच्छा प्लेयर है, चेल्सी में खेलता है, विदाउट गोल असिस्ट अच्छे खासे पॉइंट ये भी दे सकते हैं, डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन भी करते हैं, बॉक्स टू बॉक्स रन भी बनाता है, तो कोवाचिच भी एक आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। ऑल्दो मैं ब्रोजोविच मॉड्रिच तो मस्ट पिक कह रहा हूँ, बट मैं कोवाचिच को मस्ट पिक नहीं कह रहा हूँ, बिकॉज आप इनके वाले प्लेस में एक एक्स्ट्रा अटैकर भी पिक कर सकते हैं। बट फिलहाल मैंने कोवाचिच भी पिक किया है क्योंकि फॉरवर्ड में ऑलरेडी मैं बेनियदर हो गया, बेंजेमा हो गया, एनकुंकू पिक कर रहा हूँ। फॉरवर्ड प्लेयर को मेरे पास पिक करने के लिए स्पॉट नहीं था, बट श्योरली आप बेनियदर ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा फॉरवर्ड जो कि क्रमेरिक हो सकता है उसके साथ जा सकते हैं। क्रमेरिक अच्छा स्ट्राइकर है, हॉफेनहाइम नाम का जो क्लब है जर्मन बुंदेसलीगा में, वहाँ का टेलिस्मैन मेन प्लेयर है, बहुत गोल्स असिस्ट करता है, ऑल्दो नेशनल टीम में भी ठीक ठाक करता है, बहुत ज़्यादा गोल्स भी नहीं मारता, बट क्वालिटी है। आपको लगता है एक आध गोल क्रोएशिया निकाल लेगी, आप श्योरली क्रमेरिक पिक कर सकते हैं बेनियदर को ड्रॉप करके, बट फिलहाल के लिए मैंने पिक नहीं किया, मैं इनके वाले प्लेस में गया हूँ कोवाचिच के साथ। ब्रिकेलो बहुत इनकंसिस्टेंट है, हिट या मिस प्लेयर है, टोरिनो में खेलता है, वहाँ भी ऐसी है, एक मैच में गोल मारता है तो अगले दो तीन मैचेस फ्लॉप रहता है, तो ब्रिकेलो जीएल में ट्राई करना। मायर अच्छा प्लेयर है, लीग वन में इसने इस सीजन गोल असिस्ट भी किया है, डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन भी किया है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है ना, पिछले मैच में मायर 55 मिनट के आसपास ही सब्सिट्यूट हो गया था, तो कोई भरोसा नहीं है आज भी जल्दी सब्सिट्यूट हो सकता है, इस वजह से अभी मैंने पिक नहीं किया। ये भी मैं ग्रैंड लीग में ही ट्राई करूंगा, बट आपको लगता है अच्छा करेगा, आप कोवाचिच वाले प्लेस में मायर के साथ जा सकते हैं। तो ये क्रोएशिया की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से भी आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। बाकी इनके पेनल्टी टेकर लूका मॉड्रिच हैं। फिलहाल ये मैंने क्रोएशिया के स्टेट लिखे हैं वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के, आप चाहे तो ये स्टेट देख के स्क्रीनशॉट क्लिक कर सकते हैं। फिलहाल जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक टू वन फ्रांस विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। दूसरी मेरी एक वन वन ड्रॉ है, जो कि मुझे लग रहा है बड़ी टीम्स उतना अच्छा नहीं कर पा रही है, उस वजह से इसके भी चांसेस हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो ऑफ टीम है। गोलकीपर मैंने लिवाकोविक क्रोएशिया के लिए, तीन डिफेंडर अभी के लिए मैं फ्रांस के पिक करके गया हूँ, डीनिया है, क्लॉस है और पवार्ड है। पवार्ड वाले प्लेस में आप सलाइवा पिक कर सकते हैं। यहाँ मैंने चुआमेनी भी लिया है, बेंजेमा है, अंकुंकू है और मेरे पॉइंट पे गया बेनियदर। आपको लग रहा है फ्लॉप जाएंगे, इनको हटा के आप जो क्रोएशिया के फॉरवर्ड प्लेयर है क्रमेरिक, उनके साथ जा सकते हैं, या इनको हटा के फोर्थ डिफेंडर सलाइबा या किम्पेम्बे में अपने अकॉर्डिंग किसी को पिक कर सकते हैं। यहाँ मैंने मॉडरिच, ब्रोजोविच और कोवाचिच तीनों को पिक कर लिया। फिलहाल मैंने कैप्टनसी बेंजेमा को ही दिया जिस तरह की फॉर्म में। अगर ये इलेवन होती है वाइस कैप्टनसी में एंकुंकू ही मुझे डिसेंट ऑप्शन लग रहे हैं। हाँ, अगर आप बेनियादर पिक कर रहे हैं तो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं अच्छा करेंगे, आप इनको भी दे सकते हैं। डिफेंस में ये दोनों विंग बैक है, क्लॉस और डीनिया, अच्छे वाइस कैप्टनसी ऑप्शन। कोई वन वन ड्रॉ के लिए जा रहा है वो लूका मॉडरिच या फॉरवर्ड में क्रोमरिच पिक कर रहा है, उनको वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी लाइनअप आने के बाद मैं Telegram Channel में पोस्ट करूंगा, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।